नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिरपरे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जी हाँ छाती और गले में जमे हुए कफ से एक दिन में रहत दिलाता है ये तीन चमत कारी घरेलू उपाए एक बार इस्तेमाल किया तो फिर नहीं होगी आपको खांसी चाहें जैसी भी हो सूखी हो तर हो बलगम वाली हो या फिर तेज दवाओं के सेवन के कारण चाती पर कफ जम गया हो तो अपनाना चाहिए आपको ये घरेलून उसके जो बिल्कुल सुरक्षित है और इन पर स्थीतियों से आराम मिलता है ल होती है लेकिन यह एलर्जी अस्थमा एसीड रिफ्लेक्स शुषक हवा और दवाओं के कारण भी हो सकती है खांसी अत्याधिक पीड़ा दायक और परिशान करने वाली हो सकती है इसलिए जो हम आपको बता रहे हैं इन्हीं युक्तियों को अपनाए और इस से छुटकारा पाईए बदलते मौसम में खांसी जुकाम बुखार जैसी बिमारिया होना बहुत ही आम बात है जब खांसी जुकाम और बुखार जैसी बिमारिया होती है तो इसके साथ एक बिमारी और होती है जो छाती और गले में बलगम जमने की बिमारी है गले में बलगम जमने से हमें श्वास लेने में तकलीफ महसूस होती है तथा यह अन्य कई बिमारियां उत्पन करता है इस समस्या से छुरकारा पाने के लिए हमें दवाईयों का सेवन करना पड़ता है जो कि बहुत जल्दी असर नहीं दिखाती है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे छाती और गले में जमे हुए कफ से एक दिन में रहत दिलाने वाले तीन चमतकारी घरेलू उपाय जो आपके लिए काफी लाफकारी सावित होंगे छाती और गले में जमे कफ के लिए घरेलू उपायों को आईए जानते हैं शहद और निम्बू का प्रियोग निम्बू के रस और शहद मिला करके सेवन करने से चाती और गले में जमे हुए कफ से बहुत जल्दी छुटकारा पाया जा सकता है क्योंकि निम्बू में सित्रिक अमल होता है जो कफ को नश्ट करने में उपयोगी होता है इसके अलावा शह पानी लेकर के उस पानी में यह काली मिर्च का मिश्रण डाल दें और इसे अच्छी तरह गर्म करें जब यह गुंगुना ठंधा हो जाए तो इसका सेवन करें इससे छाती और गले में जमें हुए कफ की समस्या एक दिन में दूर हो जाती है हर तरह के खासी का है इलाज यह अ उबालना है और जब उबलते उबलते केवल दूद हीं बाकी रह जाए तो इसे उतार लेना है फिर इसे चानकर खासी के रोगी को गुंगना सा पिला देना है इससे खासी पूरी तरह से ठीक हो जाती है जिहां खासी दूर करने का एक और अन्य घरेलू उपाए जान लिजी 100 ग्राम जलेबी 100 मिलीलिटर दूध में मिला करके खाने से सुखी खांसी में लाभ मिलता है दूध में 50 पीपल डाल करके गर्म करके इसमें चीनी मिला कर रोज सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाती है शहद का उपियोग करना खांसी को दबाने का और गले की खराश में रहत पाने का एक प्रभावशाली तरीका है कई अध्यानों में यह पाया गया है कि शहद न सिर्फ समाने तोर पर मिलने वाली खांसी की दबाओं के समान खांसी को कम करने में असरदार है बलकि कभी-कभी उनसे भी ज़्यादा प्रभावशाली होती है शहद म्यूकस मेंब्रेन को आवरित करने और रहत पहुचाने में मदद करती है अगर खांसी के कारण सोने में परिशानी होती हो तो सोने के पहले शहद का सेवन करना बहुत लाफकारी हो सकता है आपके लिए सूखी खांसी में पान के साधे पत्ते में एक ग्राम अजवायन रखकर चबा करके रस निगलने से सूखी खांसी मिटती है केवल अजवायन एक दो ग्राम खा करके उपर से गर्म पानी पी कर सो जाने से भी सुखी खासी तथा दमा और श्वास रोग में शिगर ही लाव मिलता है फेफडों के रोगे में अजवायन का सेवन यानि कि प्रियोग करने से काफी लाव मिलता है जिहां अजवाइन का सेवन कफ नश्ट करके फेफडों को मजबूत बनाता है छाती के दर्द में ये लाफ पहुंचाता है पचीस ग्राम अलसी यानि की तीसी को कुचल कर 375 ग्राम पानी में ओटाएं जब पानी एक तिहाई यानि की 125 ग्राम रह जाए तो उसे मल चान करके 12 ग्राम मिश्री मिला करके रख लें उसमें से एक चमच भर करके काढ़ा एक घंटे के अंतर से दिन में कई बार पिलाएं इ और बेहदी महतोपूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों